हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए भौतिक विज्ञान के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 50 प्रश्न लाए हैं, जो agargami ane wale exam ntpc और group d के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये प्रीवियस ईयर ntpc में पूछे गए प्रश्न हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, वेक्टर राशि का उदाहरण क्या है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा सी, वेग। दोस्तों ये रेलवे ntpc ऑनलाइन परीक्षा 28 अप्रैल 2016 को फर्स्ट पाली में पूछा गया है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों ये भी रेलवे ntpc ऑनलाइन परीक्षा 9 अप्रैल 2016 को पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न, फ्रेम के संदर्भ में जो समय का फंक्शन है, एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर क्या है, उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा सी, एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर वेग कहलाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं ये सारे प्रश्न ntpc exam में पूछे गए प्रश्न हैं। अगला प्रश्न, दबाव की एसआई क्या क्या है? इसका राइट आंसर, दबाव पी इक्वल टू प्रेशर होता है एफ अपॉन ए, जिसका मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। दबाव की एसआई मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, दबाव को नापा जाता है, दबाव को किससे नापा जाता है? इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, दबाव की एसआई इकाई क्या है? इसका राइट आंसर, दबाव की एसआई इकाई क्या है? इसका राइट आंसर होगा सी, दबाव की एसआई इकाई न्यूटन प्रति मीटर वर्ग होता है। अगला प्रश्न, इनमें से विषम को चुनिए, इनमें से विषम को चुनिए। तो इसका राइट आंसर होगा ए। गति, गति एक अदिश राशि है, जबकि संवेग, विस्थापन, वेग एक सदिश राशि है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, पानी का घनत्व क्या है? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा ए। पानी के घनत्व एक हज़ार किलो प्रति घन मीटर होता है। अगला प्रश्न, गैलन सामान्यतः किसमें इस्तेमाल किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा सी। आयतन की माप के रूप में गैलन का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न, मेज पर रखी गई पुस्तक का ढेर किसके कारण हटता नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ए। जड़त्व के कारण मेज पर रखी गई पुस्तक का ढेर अपने स्थान से हटता नहीं है। अगला प्रश्न, चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? इसका राइट आंसर बताइए। चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? इसका राइट आंसर होगा डी। यदि लिफ्ट ऊपर जा रही है तो व्यक्ति का वजन बढ़ा हुआ महसूस होगा, यदि लिफ्ट नीचे उतर रही है तो व्यक्ति का वजन घटा हुआ महसूस होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, जब कार एक मोड़ लेती है तो वह कौन सा बल है जो हमें बाहर की ओर धक्का देती है? इसका राइट आंसर होगा बी। जब कार एक मोड़ लेती है तो बाहर की ओर धक्का देती है, जब केंद्र से फोर्स बाहर की ओर लगता है तो उसे अपकेंद्र बल कहते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन सीधी रेखा पर सॉरी निम्न में से कौन सा कथन सीधी सड़क पर एक समान त्वरण से चलने वाली कार के लिए सही है? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा बी। कार का वेग लगातार बदल रहा है। अगला प्रश्न, डेयरियों में दूध से क्रीम अलग करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया कौन सी है? डेयरियों से दूध से क्रीम अलग करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया अपकेंद्रीकरण है। इसका राइट आंसर सी होगा।
अगला प्रश्न दोस्तों, जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये ntpc में पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए इसे ध्यान से देखें और इसे याद करने की कोशिश करें और ntpc के पैटर्न को समझें। अगला प्रश्न, रोलर कोस्टर की सवारी में कौन सा बल कार्य करता है? इसका राइट आंसर बताइए। तो रोलर कोस्टर की सवारी में अभिकेंद्र बल कार्य करता है, इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, बल की एसआई यूनिट क्या है? इसका राइट आंसर बताइए। बल की एसआई यूनिट क्या है? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा बी, बल की एसआई यूनिट न्यूटन होता है, जो एफ इक्वल टू द्रव्यमान गुणा त्वरण होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प घर्षण का गलत उदाहरण है? इसका राइट आंसर होगा डी, व्यक्ति द्वारा भारी वस्तु उठाना। अगला प्रश्न, जहाजों की गति में वृद्धि किस पर आधारित होता है? इसका राइट आंसर होगा ए, आर्किमिडीज का सिद्धांत। अगला प्रश्न, जहाजों की गति में वृद्धि किस पर आधारित होता है? इसका राइट आंसर है, क्वेश्चन रिपीट हो गया। अगला प्रश्न, ग्रहों के ग्रह सॉरी ग्रहों के ग्रह पथों का सामान्य आकार क्या होता है? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा सी, ग्रहों के ग्रह पथों का सामान्य आकार अंडाकार होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करती है? तो सूर्य के चारों ओर कौन परिक्रमण करती है? इसका राइट आंसर होगा ए, ग्रह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है। अगला प्रश्न, सौरमंडल का हेलियोसेंट्रिक मॉडल सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? इसका राइट आंसर होगा डी, सौरमंडल का हेलियोसेंट्रिक मॉडल सर्वप्रथम निकोलस कॉपरनिकस ने प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न, सॉरी, एक वस्तु पर लगाए गए गुरुत्वाकर्षण बल को क्या कहा जाता है? एक वस्तु पर लगाए गुरुत्वाकर्षण बल को वजन कहते हैं। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, यदि पृथ्वी पर आपका वजन अड़तीस किलो है तो बुध ग्रह पर आपका वजन कितना होगा? तो इसका राइट आंसर होगा डी, चौदह दशमलव तीन किलोग्राम होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कारणों में से किसके कारण बादल आकाश में तैरते हैं? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा डी, निम्न घनत्व के कारण बादल आकाश में तैरते हैं। अगला प्रश्न, ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सोखने का क्या कारण है? दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए और कमेंट बॉक्स में लिखिए। ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही सोखने का क्या कारण है? कैपिलरी प्रक्रिया के कारण ब्लॉटिंग पेपर स्याही को सोखता है। कैपिलरी प्रक्रिया को कोशिका प्रक्रिया भी कहते हैं, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, एक ब्लॉटिंग पेपर स्याही कैसे सोखता है? कोशिका क्रिया के द्वारा एक ब्लॉटिंग पेपर स्याही सोखता है, इस राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, चाकू किसका उदाहरण है? इसका राइट आंसर होगा बी, चाकू वेट्स का उदाहरण है। अगला प्रश्न, सेंटीग्रेड जो तापमान के माप का यूनिट है निम्नलिखित में से किस पर नामित है? वैज्ञानिक एंडर्स सेल्सियस के नाम पर सेंटीग्रेड का नाम रखा गया था, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, शून्य सेंटीग्रेड कितने डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है? तो शून्य सेंटीग्रेड बत्तीस फ़ारेनहाइट के बराबर होता है, इसका राइट आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, मानव शरीर का औसत तापमान क्या होता है? मानव शरीर का औसत तापमान क्या होता है? इसका राइट आंसर होगा डी, मानव शरीर का औसत तापमान सैंतीस सेंटीग्रेड होता है। और यदि फ़ारेनहाइट में मानव शरीर का तापमान 98 फ़ारेनहाइट होता है। अगला प्रश्न, जब मानव शरीर के तापमान में शरीर के सामान्य तापमान से लगभग पाँच दशमलव चार से आठ फ़ारेनहाइट की कमी होती है तो इस स्थिति के रूप में जाना जाता है।
यदि मनुष्य के नॉर्मल टेम्परेचर 98 फ़ारेनहाइट होता है, इससे 5.4 से 8 फ़ारेनहाइट तक की कमी आती है तो उसे मानव शरीर में हाइपोथर्मिया हो जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, लगभग किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? ये ALP, group D, NTPC सभी एग्जामों में बहुत बार रिपीट हो चुका है। इसको आप किसी तरह याद रखें कि किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। इसका राइट आंसर होगा ए सॉरी बी चार सेंटीग्रेड। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उष्णता का कुचालक है? इसका राइट आंसर बताइए। तो बैड कंडक्टर ए है लकड़ी। अगला प्रश्न, आर्द्रता को मापने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर, आर्द्रता को मापने के लिए आर्द्रता मापी का यूज किया जाता है। इसका राइट आंसर सी होगा। घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है। अगला प्रश्न, पारंपरिक थर्मामीटर में किस तत्व जो प्राकृतिक रूप से अत्यंत जहरीला होता है का प्रयोग होता है? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर बी होगा, मरकरी। अगला प्रश्न, गर्मी सीधे से संदर्भित नहीं होता है। इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर ए होगा, थर्मल ऊर्जा का मापन। अगला प्रश्न, रेफ्रिजरेटर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करता है? रेफ्रिजरेटर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करता है? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा डी, वाष्पीकरण पर रेफ्रिजरेटर आधारित होता है। इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, गर्मी अवशोषित करने के लिए तरल के वाष्पीकरण के सिद्धांत का प्रयोग किसमें किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा बी, रेफ्रिजरेटर में। अगला प्रश्न, क्रायोजेनिक किसको दर्शाता है? क्रायोजेनिक कम तापमान को दर्शाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, परम शून्य ताप को दर्शाता है। इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर होगा सी, शून्य से दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड कम। अगला प्रश्न, पर्सी स्पेंसर द्वारा आविष्कृत प्रथम व्यावसायिक रूप से उपलब्ध आधुनिक माइक्रोवेव ओवन को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा ए, राडारेंज। अगला प्रश्न, कथन ए और कथन कथन ए और कथन आर में से कौन सा विकल्प सही है? तो हमें सर्दियों में सफ़ेद कपड़ा पहनना पसंद करते हैं। सफ़ेद कपड़े उष्मा के अच्छे परावर्तक हैं। तो इसका राइट आंसर होगा बी, ए गलत आर सही। इसका राइट आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, उष्णता हीट से संबंधित भौतिक विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? उष्णता से संबंधित भौतिक विज्ञान की शाखा को थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, उस प्रक्रिया के क्या नाम है इसमें गैस सीधे ही ठोस वस्तु में परावर्तित हो जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, डिपोजिशन प्रक्रिया में गैस सीधे ही ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। इसका राइट आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा गर्मी के प्रवाह पर प्रवाह संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सा गर्मी के प्रवाह से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा बी, रिफ्रैक्टिव। अगला प्रश्न, हिमीकरण तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा किसके कारण होता है? हिमीकरण तापमान पर पानी के फट जाते हैं, एक्सपांशंस के कारण होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसका राइट आंसर दोस्तों, इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखें और आप ये भी बताएं कि आपका 50 प्रश्न में से कितने प्रश्न के आंसर करेक्ट हुए। तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। दोस्तों ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching. Thank you.